नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। मंगलवार के दिन गुड़ और चने का ये महा उपाय जीवन के हर कष्ट से मिल जाएगी आपको मुक्ति। हनुमान जी की कृपा से जीवन में आपकी होगी धन की वर्षा। किसी भी मंगलवार को गुड़ और चने का यह उपाय कर लेते हैं, जो हम आपको बताने जा रहे हैं। तो मानकर चलिए आपको साक्षात हनुमान जी की कृपा प्राप्त होगी। आपके जीवन का कोई भी कष्ट होगा वो तुरंत समाप्त हो जाएगा और आपकी जो भी मनोकामना होगी वह अवश्य ही पूरी होगी। हिंदू पंचांग के अनुसार सप्ताह का प्रत्येक दिन किसी न किसी देवी देवता को समर्पित होता है। इसी तरह मंगलवार का दिन भगवान हनुमान जी को समर्पित होता है। कहा जाता है कि इस दौरान आप कोई भी पूजा पाठ उपाय करते हैं, आपको साक्षात हनुमान जी की कृपा प्राप्त होती है। मंगल का दिन मंगल ग्रह को भी समर्पित होता है और जो मंगल ग्रह होता है दोस्तों, वो आपके परिवार में कलह, कष्ट और दुर्घटना की वजह बनता है और मंगल ग्रह के स्वामी हनुमान जी महाराज हैं। अगर आप किसी भी मंगलवार के दिन कोई उपाय करेंगे तो आपको हनुमान जी की कृपा प्राप्त होगी। शायद ये बात आपको ना पता होगी, कोई भी हनुमान जी के जो भक्त होते हैं, हनुमान जी की पूजा पाठ करते हैं, उस व्यक्ति को कभी भी अपने जीवन में किसी भी प्रकार के संकट का सामना नहीं करना पड़ता, क्योंकि हनुमान जी महाराज अपने हर भक्तों के संकट को हर लेते हैं, इसलिए उनको संकट मोचन कहा जाता है। और अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में कभी भी आपको संकटों का सामना ना करना पड़े, आपका मंगल ग्रह आपका हमेशा साथ दे, तो दोस्तों मंगलवार के दिन आप गुड़ और चने के इस महा उपाय को जरूर कर लीजिए जो हम आपको बताने जा रहे हैं। यकीन मानिए सिर्फ एक दिन की आपकी इस पूजा से आपको आपके मंगल ग्रह का उस प्रकार से साथ मिलेगा जिसके बाद आपका भाग्य हमेशा आपका साथ देगा। आप जिस कार्य को शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता अवश्य ही मिलेगी। दोस्तों हम में से कई लोग गुड़ का सर्दियों में इस्तेमाल करते हैं, इसका सेवन करते हैं क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा फायदेमंद माना जाता है। माना जाता है गुड़ काफी ज्यादा लाभकारी गुणों से भरपूर होता है, लेकिन आपको ये बात नहीं पता होगी कि गुड़ न केवल स्वास्थ्य की दृष्टि से बल्कि ज्योतिष की दृष्टि से भी बहुत ज्यादा लाभकारी होता है। गुड़ न केवल आपके जीवन में आपको मिठास लाने में मदद करता है, बल्कि गुड़ का उपयोग करने पर आप अपने भाग्य का भी साथ पा सकते हैं। लाल किताब के अनुसार तो यहाँ तक बताया गया है कि गुड़ का सेवन करने से जीवन की कई प्रकार की परेशानियां जो हैं वह खत्म हो जाती हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर आप गुड़ का सही प्रकार से प्रयोग करते हैं तो आपके जीवन में चल रही नौकरी, व्यापार, धन, कर्ज, स्वास्थ्य जैसी समस्याओं से आपको मुक्ति मिल सकती है। और अगर आपने बड़े मंगलवार के दिन गुड़ का यह उपाय कर लिया जो हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं, तो आपको साक्षात बजरंगबली जी का आशीर्वाद और वरदान प्राप्त हो सकता है। दोस्तों गुड़ एक बड़ी साधारण सी चीज है और बड़ी आसानी से मिल जाता है, लेकिन इसका उपाय कैसे करना है ये हर किसी को पता नहीं होता।
वीडियो में हम आपको बताएँगे कि मंगलवार के दिन कैसे सिर्फ़ एक दिन का आप उपाय करके साक्षात बजरंगबली जी का वरदान और आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं, जिसके बाद आपको अपने जीवन में किसी भी प्रकार की परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। आप जिस कार्य को शुरू करेंगे, उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। इसलिए अगर आप भी चाहते हैं कि हनुमान जी की कृपा आपके और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे, हनुमान जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत उन्नति करें, बहुत आगे बढ़ें। हनुमान जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत तरक्की करें। और अगर आप सच्चे हनुमान भक्त हैं तो पूरी श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तुरंत जय श्री राम, जय हनुमान जी महाराज ज़रूर लिखिए। दोस्तों, बहुत ध्यान दीजिए, गुड़ साधारण सी चीज़ है। गुड़ और चने के बारे में एक बात कही जाती है, गुड़ जो होता है वो आपके जीवन से कष्टों को दूर कर देता है, आपके जीवन के कष्टों को सोख लेता है और आपके जीवन में मिठास लाता है। इसी प्रकार से चना जो होता है वे हनुमान जी को इतना प्रिय है कि चने का उपाय किया जाए तो मानकर चलिए आपके जीवन में आपकी जो मनोकामना होगी वे चने के उपाय से पूरी हो जाएगी। इस वीडियो में जो आपको हम उपाय बताने जा रहे हैं दोस्तों, वो इतना सरल उपाय है जिसको अगर आपने सही तरीके से कर लिया तो मानकर चलिए हनुमान जी की कृपा आपको मिलना तय है। तो कौन कौन से उपाय हैं जो आपके जीवन को बदलकर रख सकते हैं, आपके भाग्य में चमक ला सकते हैं? चलिए एक एक करके सारे उपायों के बारे में मैं आपको बताती हूँ, लेकिन इससे पहले आपसे हाथ जोड़कर निवेदन करती हूँ कि वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों देखिए, सबसे पहला उपाय मंगल ग्रह को मज़बूत बनाने का महा उपाय है। यदि आप अपने जीवन में कोई भी कार्य करते हैं, उस कार्य में सफलता नहीं मिल पा रही है, जीवन में दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ा हुआ है, जीवन में पैसा आना बंद हो गया है, रोज लड़ाई झगड़ा आपके घर में होता है, आप कोई कार्य करने जा रहे हैं, उस कार्य को करने से पहले ही बहुत सारी दुविधाएँ आ जाती हैं, बहुत सारे संकट आ जाते हैं, तो इसकी मुख्य वजह क्या हो सकती है? दोस्तों, आपका मंगल ग्रह बहुत ही कमजोर है। आपने जाने अनजाने कोई ऐसी गलती कर दी है कि हनुमान जी महाराज आपसे रुष्ट हो गए हैं, जिसके लिए आपका मंगल ग्रह बड़ा ही कमजोर हो गया है। तो आपको एक उपाय हम बताने जा रहे हैं। ये उपाय करने के बाद आपका मंगल ग्रह बड़ा ही मजबूत हो जाएगा। आपको क्या करना है, आपको 500 ग्राम गुड़ लेना है और 500 ग्राम गेहूं लेना है। इसे ले जाकर आपको किसी भी हनुमान मंदिर में दान कर देना है। यह उपाय आप सुबह से शाम तक मंगलवार के दिन अगर कर लेते हैं तो मानकर चलिए मंगल ग्रह का वो साथ आपको मिलेगा कि आपके जीवन में आपको तरक्की करने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। दूसरा उपाय है मनोकामना पूर्ति का महा उपाय। आपकी कैसी भी मनोकामना है, आप चाहते हैं वे मनोकामना पूरी हो जाए, तो प्राचीन काल के समय से एक ऐसा उपाय चला आ रहा है जिसको करने के बाद आपकी मनोकामना अवश्य ही पूरी हो जाएगी। 500 ग्राम आप गुड़ लीजिए और एक सिक्का लीजिए, किसी लाल रंग के कपड़े में बांधकर एक पोटली बना लीजिए और इसको ले जाकर आप हनुमान मंदिर में दान कर दीजिए। अगर यह उपाय आपने मंगलवार के दिन कर लिया।
तो कैसी भी मनोकामना हो हनुमान जी महाराज की कृपा से पूरी हो जाएगी। तीसरा उपाय है घर में लड़ाई झगड़े से बचने का महा उपाय। दोस्तों, अगर आपके घर में लड़ाई झगड़ा रोज हो रहा है, आप बड़े ही परेशान हैं, आप चाहते हैं आपके घर में लड़ाई झगड़ा होना बंद हो जाए, आपके घर की उन्नति हो, आपके घर की बरकत हो, हनुमान जी की कृपा आप पर सदैव बनी रहे, तो दोस्तों यह उपाय कर लीजिए जो हम आपको बताने जा रहे हैं। दोस्तों, आधा किलो आप गुड़ और 200 ग्राम चना लेकर हनुमान जी के मंदिर में जाकर दान कर दीजिए। इतना अगर आपने उपाय कर लिया तो आपके घर की बरकत होगी। आपके घर पर जो रोज लड़ाई झगड़ा ग्रह कलेश बना हुआ है वह खत्म हो जाएगा। हनुमान जी की कृपा से आपके घर में तरक्की आएगी, सुख समृद्धि आएगी, बरकत होगी। चौथा उपाय है नौकरी प्राप्ति का महा उपाय। अगर आप नौकरी की तैयारी करके थक चुके हैं, आपकी नौकरी नहीं लग पा रही है, आप चाहते हैं कि आपकी नौकरी लग जाए, तो ये महा उपाय कर लीजिए जो हम आपको बताने जा रहे हैं। मंगलवार के दिन आपको यह उपाय करना है। इसके लिए आप अपने घर में ग्यारह रोटी बनवाएं। ये ग्यारह रोटी बनवाने के बाद उस पर थोड़ा सा गुड़ रख दीजिए और फिर इसे ले जाकर लाल गाय को खिला दीजिए। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ना सफेद ना काली गाय, आपको किसी लाल गाय को ही यह ग्यारह रोटी और गुड़ की भेली खिला देनी है। इतना करने के बाद अवश्य ही आपकी नौकरी लग जाएगी। हनुमान जी की कृपा से आपके ऊपर जो भी बाधाएं आ रही होंगी, जिन बाधाओं की वजह से आपकी नौकरी नहीं लग पा रही है, वह बाधाएं भी जल्द ही दूर हो जाएंगी। वो बाधाएं हट जाएंगी और आपको मनचाही नौकरी मिल जाएगी। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे हाथ जोड़कर निवेदन करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपके जीवन में बेफिजूल की फिजूल खर्ची बढ़ गई है तो दोस्तों आप इस उपाय को जरूर कीजिए जो हम आपको बताने जा रहे हैं। अवश्य ही अवश्य ही आपकी बेफिजूल खर्ची बंद हो जाएगी। दोस्तों देखिए, अगर आप अपने घर में देख रहे हैं कि पैसा आ रहा है लेकिन पैसा टिक नहीं रहा है, बेफिजूल की चीजों में पैसा उड़ जाता है, तो मैं आपको बता दूं कि आपको क्या करना है। देखिए, आपको करना है कि आपको गुड़ की सात भेली लेनी है। सात गुड़ की भेली छोटी छोटी या बड़ी बड़ी जैसे भी आप लेना चाहें ले सकते हैं और कम से कम आधा किलो आपको चना लेना है। अब आपको सात गुड़ की भेली और चना लेकर हनुमान जी के मंदिर में जाना है और इसके बाद आपको एक गुड़ की भेली का हनुमान जी को भोग लगाना है और थोड़े से चने का भोग लगाना है। बाकी चने और गुड़ की भेली का आपको मंदिर के बाहर बैठे भिक्षुक को दान कर देना है। ऐसा करने से दोस्तों आप देखेंगे कि आपके जीवन में बेफिजूल खर्ची होना बंद हो जाएगी। आपके जीवन में पैसा आना शुरू हो जाएगा। जो पैसा आएगा भी, रुकेगा भी और टिकेगा भी और उस पर बहुत ज्यादा वृद्धि भी होगी। दोस्तों यह उपाय आज का नहीं है, प्राचीन समय का यह उपाय है। इस उपाय को करने के बाद आप खुद देखेंगे कि कैसे आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव आते हैं। दोस्तों अगर आप कोई संपत्ति खरीदना चाहते थे और किसी परेशानी की वजह से संपत्ति नहीं खरीद पाए।
तो आपको क्या करना है? दोस्तों, हम आपको एक बहुत आसान उपाय बताने जा रहे हैं। आपको कम से कम एक किलो गुड़ लेना है। बहुत ध्यान से सुनिए। दोस्तों, एक किलो गुड़ आपको लेना है। यह गुड़ आसानी से पचास पचपन रुपए का मिल जाता है और एक लाल रंग का ध्वजा लीजिए। उस ध्वजा पर जय श्री राम लिखा होना चाहिए। यह दोनों चीज़ ले जाकर आप हनुमान मंदिर में हनुमान जी को अर्पित कर दीजिए। दोस्तों, अगर इतना सा उपाय आपने कर लिया तो जो संपत्ति लेने के लिए आप परेशान हैं, जिस संपत्ति को लेने के लिए लाख प्रयास कर रहे थे, किसी कारणवश खरीद नहीं पाए थे, इतना सा उपाय करने से वह संपत्ति अवश्य ही आपकी हो जाएगी। दोस्तों, उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। Please like, share and subscribe. Thanks for watching.